नमस्तेकार और आजम कड़े हैं इंडियन फायर फाइटिंग वाइकल के सामने जिसका नाम है फायर ट्रॉक नाइंटीन जिरो सिक्स में लॉंच हुआ था और यह 2020 का लेटेस जनुरेशन वेरियंट आप देख रहे हैं कई कंपनीज फायर ट्रॉक्स बनाती हैं यह अशोक लेलेंड का 16-18 फायर ट्रॉक आप देख रहे हैं जिसकी कीमत है लगबग 50 लाक रुपीस फायर एंजन फायर टेंडर या फायर एप्लाइंस भी कहा जाता है फायर ट्रॉक को यह ट्रॉक फायर फैटिंग ऑपरेशन के ल होस पाइप और रेस्क्यू ट्यूल जैसी कई चीज हैं इंडिया में 101 इमर्जंसी नंबर है फायर ट्रॉक का और भी कई कंपनीज फायर ट्रॉक्स बनाती हैं और यह हाइलाइटेड बंपर हैड लाइट्स हैं और यह केबल विंच है रिमोट के साथ जो 1.5 तन तक का वज सकती है लक्षमी कंपनी ने डिजाइन किया है यह फायर ट्रॉक है हैंडल बार अशोक लेलेंड की बैजिंग एडवांस फायर टेंडर अशोक लेलेंड का लोगो 1618BS4 ABS की बैजिंग सिर्फ ड्राइवर साइड ही वाइपर मिलेगा उपर साइरन और बीकन लाइट्स है साइड इंडिकेटर फोट स्टेप्स हैं लगबग 9.4 मिटर लेंद है 3 मिटर हाइट है 253 mm ग्राउंड के रिएंस है और 16,200 kg ग्रॉस फेट है इस फायर टेंडर का तीन मंद्स लगते हैं इस अशोक लेलेंड फायर ट्रॉक को बनाने में और यह हैं 20 इंच के स्टील वील्स एयर ब्रेक्स हैं ABS और आटमेटिक स्लैक एडजस्टर ASA के साथ यहां से बढ़ेंगे डीजल एक्जॉस्टेल पाइप 20 इंच के वील्स हैं दुनिया का पहला modern फायर ट्रॉक 1904 में Knox Automobile Company ने USA में बनाया था इस ट्रॉक में 500 लेटर का फोम है 5000 लेटर वाटर लाइट मास्ट और ब्रीधिंग एपरेटस है 4,50,000 रुपीज का डबल स्टेज मल्टि प्रेशर आटोमेटिक वाटर पंप है आटोमेटिक फोम मिक्सचर के साथ लगबग एक एकड़ तक की जगे में आग बुजा सकता है ये फायर ट्रॉक पीछे दो लेडर्स हैं रूफ में चड़ने के लिए और ये टेल लाइट बॉर्निंग ट्राइंगल उपर लाइट दी गई है पाइप्स ये प्रेशर गेज ये कंपाउंड गेज और ये हाई प्रेशर गेज ये अया टेक कंपनी का ये बॉल्स है हाई प्रेशर होज रील होज पाइप कनेक्ट करनेकलिए दो डिलेवरी बॉल्स है हाई प्रेशर आन अफ करनेकलिए हैन्idet यहां से pipe connect होगा delivery valve से यह flashing valve यह foam inductor यहां से foam निकलेगा और यह suction mouth पानी को सक करने के लिए यह 7 kgf pressure का सिंगल स्टेय सेंट्रिफ्यूगल पंप है और यह पंप का throttle है protection दी गई है light को और यह information है इस truck की 31.4% gradability है दोनों तरफ 30 meter के 10 hose pipes है पीछे 45 meter की hose reel मिलेगी और यह water level indicator उपर light पंप की water throwing capacity 2250 liter per minute है जिसमें यह 7.5 kg force per centimeter square area कवर करेगा 3 meter की suction lift के साथ फुल स्पीड पे चलाने पर दो मिनेट में पानी खतम हो जाएगा और फुल स्पीड में pipe को manage करने के लिए दो लोगों की जरूरत पढ़ती है power take off unit है water pump करने के लिए जो 7 meter depth तक का पानी सक करके निकाल सकता है fire fighting operation के लिए 63 से ज़्यादा equipments हैं इस fire brigade में 50 watt की 4 remote control LED lights diesel generator है 380 mm diameter clutch है booster के साथ और यह spare wheel आगे non driven eye section reverse elliot type axle है और पीछे fully floating single speed high point axle है 5.83 RR के साथ 6 cross members के साथ bolted ladder frame है semi-leptic multi-leaf suspension है 6 seater है यह fire truck अशोग लेलैंड की 1618 chassis पर बनाया है यह fire truck और यह है 300 volt ampere output का GE 3500D portable diesel generator इसके कीमत है लगबख 61,000 रुपीज पर लाइट है 300 volt ampere output है यह जनर्वेटर का कर राउव दॉपीपेंट है वह यह तरिखेंट में यह है वह है 24h वह हैं वह है वही हैज़खद्पीपन्ट है वह वह दibilities हो nasze आएपुपेंट है नहीं Angharaj यह है यह हम चरी जावेश k agua और यह फोम थ्रोइंग जेट गन है आई यह उपर चल के देखते है और यह वाटर टैंक उसके आगे फोम टैंक है और यह 10.5 मिटर का अलिमूनियम एक्सेंशन लेडर यह पानी की टंकी है और यह फोम का टैंक है आगे यह लाइट मास्ट है और यह रिवाल्विंग लाइट फोम टैंक और यह बीकन लाइट फायर बैल और साइरन और यह डिटैचेबल सर्च लाइट काफी लंबा लाइडर फ्रेम है यहां पर भी होस पाइप्स और एक्युपेंट्स हैं रसी दी गई है टूलकेट्स हैं रैम्स भी दिये गए हैं किसी गाड़ी को निकालने के लिए और यह है लाइट मास्ट पैनल अपर लाइट है कॉस्मो टेक कंपनी का लाइट मास्ट रिमोर्ट है रिमोर्ट से भी आप लाइट को कंट्रोल कर सकते हैं सेफटी वाल्व प्रेशर गौज मास्ट अप डाउन मेन एमसीबी यहां पर आपको कई सारे सेफटी एक्विपेंट्स मिलेंगे जैसे कोलाडी और लोही के डंडे है थोड़ा भी है पाइपस है उपर लाइट है कई चारे नॉजल्स है और यह ब्रीधिंग एपरेटस यह अक्सिजन सिलेंडर कई सारे वाजार दिये गए लग लग सिचुएशन के लिए यहां से बरेंगे डीजल आइए पीछे का पैसंजर साइड दोर खोल कर देखते हैं मैनुवल विंडोस है हैंडल बार है चड़ने के लिए फूट स्टैप प्लेन रूफ है उपर बर्च दी गई है उपर लाइट है चैन्साव भी मिलेगी विनाल अपल्स्ट्री होक्स है वैसक दाश्पोर्ट तोस्पोर्क स्टैरिंग यह भी लाइट का रिमोट है हाई यह ड्राइवर साइट डोर खोल कर देखते हैं यहाँ पर भी मैनूल विंडोज हैं हैंडल बार्स हैं एजली चंडने उतरने के लिए यह फोटस्टैप्स रह सिती आगी सीट्स और यह पैडल्स यह विंड प्लेट ग्रॉस वाइकल वेट अक्सलोड और यह मैनूल हैंड ब्रेक विलियम्स कंट्रोल्स के पैडल्स हैं एडजस्टेबल सीट है ड्राइवर के लिए और यह है जेड़फ का S6-36 6-speed manual transmission और यह फायर गेर है पीछे के एक्कुपेंट्स के लिए पैसेंजर सीट और यह अहूजा का पब्लिक एड्रेस सिस्टम है USB और साइरन के साथ संवाइजर्स नहीं मिलेंगे और यह एलेक्ट्रोनिक डीजल कंट्रोल ABS और हजार्ड लाइट के बटन्स यह तोड़ी स्पेस तीग यह ड्राइवर के लिए स्विच बॉर्ड है फैन के वैंड्स और यह डैशबोड के फिनिश और यह मैनूल स्टेरिंग लाइट के चंट्रोल्स होन का बटन और यह वैपर के चंट्रोल्स और यह इंस्टुमेंट क्लस्टर जो दिखाएगा यह स्पीड, र्पीम, फ्यूल लेवल, कूलन टेम्परेचर और कही इंफरमेशन यह फ्यूस बॉक्स, बॉक्स यह ट्रॉक आउन कर लेते हैं यह एर प्रेशर स्पीड, र्पीम, ओडोमेटर और यह कूलन टेम्परेचर, फ्यूल लेवल रीदिंग लाइट और यह है 5,660 cc इंलाइन 6 सिलेंडर BS4 टर्बो चार्ज, इंटर कूल H-Series डीजल एंजन, कॉमन र्वेल सिस्टम और आई, EGR टेकनोलजी के साथ, 180 होर्सपावर है, 660 nm टॉर्क है, और 3 का एवरेज मिलेगा 250 लिटर के फ्यूल टैंक से और लगबग 90 km पर आर के टॉस स्पीड है अशोक लेलेंड का H-Series एंजन है अजन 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 फcieżसी वं अजन कelly अजन अब लेक्स प्रेय ओप्शन से इसमें खापी लंगा थो है 2250 लिटर पर मिनट एक वाटर पॉंप कर सकती है एक सिर्णा डेक्टा ये वाट भाटर इसाड़ है 7.5 kg अशरी कि अभी आप अपार आप को अपयां आप को करिया अपार आप अपया आप को अजय कर अपया कि अपया आपको अशोग लेलंड का फाय ट्रॉक एंप मैं कमें बताईए आप थांक यू झाल, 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 झाल.